Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Holder in due course का एग्जाम
Holder in due course की एग्जाम टिप क्या कह रहा है उसमें?
If a person finds a lost instrument, he is not entitled to receive any
हाँ जी बिल्कुल। अगर कोई निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट गुम हो जाए और किसी दूसरे पर्सन को मिले, क्या जो फाइंडर ऑफ इंस्ट्रूमेंट है वो होल्डर कहलाएगा कि holder in due course? Holder कहलाएगा, क्योंकि अगर वो बेरर इंस्ट्रूमेंट है तो उस सूरत में वो इंटाइटल्ड है उसकी पेमेंट को रिसीव करने के लिए, लेकिन चूंकि इसने उसको in good faith and for consideration receive नहीं किया तो ये होल्डर इन ड्यू कोर्स नहीं है, होल्डर है। लीगल इफेक्ट क्या होता है होल्डर और होल्डर इन ड्यू कोर्स का, कि अगर होल्डर पेमेंट रिसीव कर ले इंस्ट्रूमेंट की तो वो लायबल है उसको रीपे करने के लिए, लेकिन होल्डर इन ड्यू कोर्स अगर इंस्ट्रूमेंट की पेमेंट रिसीव करता है वो किसी को पे करने के लायबल नहीं है। ठीक है,
होल्डर रिसीव तो कर सकते हैं ना।
होल्डर रिसीव कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है, होल्डर भी रिसीव कर सकता है, होल्डर इन ड्यू कोर्स भी रिसीव कर सकता है। फर्क ये चीज नहीं है कि होल्डर रिसीव कर सकता है कि नहीं, फर्क किस चीज का है, वो बाद में लायबल टू रीपे होगा कि नहीं होगा। ठीक है जी।
सर ये ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट में लिखा हुआ है holder is either payee और इंडोर्सी, इसका बता दें पेई और इंडोर्सी कैसे होगा?
होल्डर कहता है किसको कहते हैं, अगर बेरर इंस्ट्रूमेंट होगा तो होल्डर हो जाएगा बेरर, जो बेरर है वही होल्डर है, जिसके पास इंस्ट्रूमेंट है वही होल्डर है। अगर ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट है तो इसका होल्डर कौन होगा, या तो पेई होगा, या पेई ने अगर आगे किसी और को ट्रांसफर किया है तो जिसको ट्रांसफर किया है वो होल्डर होगा, ये कह रहा है। ठीक है, ये फर्ज कीजिए हमारा एक निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, ये हमारा निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, इसमें इस जगह पे कौन आता है भला, किसके साइन आते हैं जी? ये ड्रॉई यहां पे, यहां पे, यहां पे, तीन जगहों पे नाम होता है। यहां पे ड्रॉर, यहां पे ड्रॉई और यहां पे। क्या पेई के पास राइट है जब इन दोनों ने साइन कर दिया, इन्होंने भी साइन कर दिया, ये आगे किसी को निगोशिएट कर सकता है? फर्ज कीजिए इसने ए को किया, ए ने आगे बी को किया, बी ने आगे सी को कर दिया। अब होल्डर कौन होगा? अगर तो कोई इंडोर्समेंट नहीं हुई तो होल्डर होगा पेई। अगर कोई इंडोर्समेंट नहीं हुई, होल्डर कौन होगा? पेई होगा। और अगर पेई ने इंडोर्समेंट की है तो जो इंडोर्जी होगा, जिसको इंडोर्स किया गया, वो होल्डर होगा। अगर इंडोर्समेंट हुई है सिर्फ एक, ए को, होल्डर ए होगा। अगर ए ने फर्दर बी को इंडोर्स कर दिया तो इंडोर्सी कौन है अब? बी, बी होल्डर होगा फिर, ठीक है। तो होल्डर इसीलिए उसने कहा जो ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट है इसका होल्डर कौन होगा? यहां तो पेई, अगर इंडोर्समेंट नहीं की गई तो पेई, और अगर इंडोर्समेंट की गई है तो जो आखिरी इंडोर्सी होगा वो उसका होल्डर है। जी, और कोई ये क्लियर हुआ क्वेश्चन? और कोई क्वेश्चन?
सर ये नेगोशिएशन बाय मेयर डिलीवरी में लिखा हुआ है transfer of bearer instrument is not liable.
Ji,
Sir ये लिखा हुआ है ट्रांसफर
ट्रांसफर लायबल नहीं।
निगोशिएशन की दो टाइप्स हैं। निगोशिएशन बाय मेयर डिलीवरी, ये बेरर इंस्ट्रूमेंट के केस में निगोशिएशन की जाती है। अब देखिए वो कह रहा है कि डिसऑनर पे ट्रांसफरर लायबल नहीं, बेरर इंस्ट्रूमेंट है, जैसे बेरर चेक कह लें, भाई ने मुझे बेरर चेक दिया, इनका नाम, बैंक का नाम लिखा है, इनका नाम भी लिखा है, जिसको पेमेंट करने जा रहे हैं उसका नाम लिखा है, लिखा होता ऑर्डर ना बन जाता, नहीं लिखा, बेरर इंस्ट्रूमेंट है। मैंने इनको चेक दिया, इन्होंने उसको दिया, उन्होंने उसको दिया, ड्यू डेट पे चेक डिसऑनर हो गया। इन्होंने ड्यू डेट तो उसकी वैसी ही होती है, बैंक को प्रेजेंट किया, चेक डिसऑनर हो गया, मैं लायबल हूं, मैं लायबल नहीं, ये भाई लायबल हैं नहीं, क्यों लायबल नहीं हम लोग? हमने उसके ऊपर हमारा नाम ही नहीं आ रहा, भाई ये कैसे साबित करेंगे कि वो चेक उन्होंने हमसे लिया था? ये कैसे साबित करेंगे? नहीं साबित कर सकते। तो लीगली जब ये साबित नहीं कर सकते कि ये चेक इन्होंने हमसे लिया था, तो हमारी लीगल लाइबिलिटी नहीं होगी। लीगल लाइबिलिटी कब होगी? जब निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट पे नाम आया होगा। बेरर इंस्ट्रूमेंट चूंकि हाथों हाथ आगे चलता रहता है, इसमें किसी का नाम नहीं लिखा होता, इसीलिए जो ट्रांसफरर है जब डिसऑनर हो जाए ट्रांसफर की लाइबिलिटी नहीं होती। ये क्लियर हुई बात आपको? ये बात समझ आई?
चलो, और कोई question?
Payment in due course का first point.
Payment in due course का फर्स्ट पॉइंट क्या है कि पोजेसर होना चाहिए उसको, क्या sorry payment in due course, sorry हाँ बताइए
Payment is made in at or after maturity in accordance with term.
कि पेमेंट जो करनी है वो मैच्योरिटी डेट पे करनी है, फिर पेमेंट इन ड्यू कोर्स। एक बिल ऑफ एक्सचेंज था, उसकी मैच्योरिटी डेट थी 25 अप्रैल, उसकी पेमेंट कर दी 5 अप्रैल को किसी बंदे ने, जो लायबल था ड्रॉई, उससे पेमेंट कर दी 5 अप्रैल को। क्या ये पेमेंट इन ड्यू कोर्स समझी जाएगी? अगर वो पर्सन फर्ज कीजिए बिल ऑफ एक्सचेंज वापस ले जाता है, 25 तारीख को दोबारा आ जाता है, तो उसे दोबारा पेमेंट करनी होगी। पेमेंट इन ड्यू कोर्स के लिए जरूरी है कि पेमेंट मैच्योरिटी डेट पे की जाए। मैच्योरिटी डेट से पहले पेमेंट की जाएगी तो वो इंस्ट्रूमेंट की पेमेंट नहीं समझी जाएगी, वो कोई और पेमेंट समझी जाएगी। इंस्ट्रूमेंट की पेमेंट कब ड्यू होती है? मैच्योरिटी डेट पे। ये बात समझ आई? तो मैच्योरिटी डेट या उसके बाद पेमेंट करेंगे वो वैलिड है, बिफोर मैच्योरिटी डेट पेमेंट करेंगे वो वैलिड नहीं, वो इंस्ट्रूमेंट की पेमेंट नहीं समझी जाएगी। इंस्ट्रूमेंट की तो पेमेंट ड्यू नहीं हुई जी। और कोई क्वेश्चन?
Part of amount by two or more endorsement is valid.
हाँ जी, वो कह रहा है कि अगर आपने इंडोर्समेंट की, क्वेश्चन ये है कि वो जो सिंगल इंडोर्सी वाला पॉइंट था वो क्या था? वो कह रहा है कि अगर आपने इंडोर्समेंट करनी है सारी की सारी अमाउंट की करनी है और एक ही बंदे को करनी है, यानी ये नहीं कह सकते कि 1 लाख का बिल ऑफ एक्सचेंज है, मैं 70,000 की इंडोर्समेंट कर रहा हूं, 30,000 मैं खुद ही लूंगा, ऐसा नहीं कर सकते। या तो सारी अमाउंट की इंडोर्समेंट करें या सारी अमाउंट की इंडोर्समेंट ना करें। और ये भी नहीं कह सकते कि मैं इंडोर्समेंट 1 लाख की कर रहा हूं, 70,000 मिस्टर ए को, सत-, 30,000 मिस्टर बी को, ऐसे भी नहीं होगा। वो इंस्ट्रूमेंट तो एक ही है ना, एक के पास जाएगा, दो के पास थोड़ी इंस्ट्रूमेंट जाएगा। ठीक है, तो वो कहता है कि आपने जो इंडोर्समेंट करनी है वो सिंगल इंडोर्सी को करनी है और एंटायर अमाउंट की करनी है, पार्शियल अमाउंट्स की नहीं करनी।
Installment नहीं होता।
नहीं, इंस्टॉलमेंट्स हो सकती हैं इंस्ट्रूमेंट की, लेकिन इंडोर्समेंट जो है वो जो इंस्ट्रूमेंट की टर्म्स एंड कंडीशन है पेमेंट की, इंडोर्समेंट उनके मुताबिक ही होगी। ठीक है, एक से ज्यादा लोगों को इंडोर्समेंट नहीं कर सकते। अगर इंस्ट्रूमेंट पे ही लिखा हुआ है कि वो इंस्टॉलमेंट्स में पेमेंट की जाएगी तो उस सूरत में आप इंडोर्समेंट, जाहिर है वो टर्म्स एंड कंडीशन के मुताबिक इंडोर्समेंट हो जाएगी। जी, और कोई क्वेश्चन?
सर क्वेश्चन नंबर 15 कराओ।
क्वेश्चन नंबर 15 कह रहे हैं, करा दे।
बल्कि ऐसा करते हैं कि सारे क्वेश्चन ही कर लेते हैं। क्वेश्चन सेवन, फाइव हमने कर लिया था, सिक्स कैंसिल करवा दिया था आपको। Seven, under the provision of negotiable instrument define holder in due course and acceptor for honour. Simple definition है। क्वेश्चन एट में भी सिंपल डेफिनेशन है, कोई इशू तो नहीं इनमें। Nine, describe the term negotiation and endorsement. क्या दोनों टर्म सेम है या फर्क है? फर्क है। निगोशिएशन का मतलब है कि ट्रांसफर होना एक पर्सन से दूसरे पर्सन को, और इंडोर्समेंट का मतलब क्या है? साइन करना, ठीक है। और इंडोर्समेंट किस केस में होती है? ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट के केस में या बेरर के केस में? ऑर्डर के केस में। Next, what are the different types of endorsement? Endorsement की डिफरेंट टाइप्स क्या हैं? दो टाइप्स हैं, फुल या स्पेशल इंडोर्समेंट और ब्लैंक या जनरल इंडोर्समेंट। आगे इनको ब्रीफली एक्सप्लेन कर देंगे हम। Differentiate between negotiation by delivery and negotiation by endorsement. Negotiation by delivery सिर्फ डिलीवरी से ही निगोशिएशन हो जाती है और ये होती है बेरर इंस्ट्रूमेंट में। निगोशिएशन बाय इंडोर्समेंट में आपको डिलीवरी के साथ साथ साइन भी करने पड़ते हैं और ये होती है ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट में। Question 12, define endorsement, discuss any five essentials of valid endorsement. वो कह रहा है कि इंडोर्समेंट के इसेंशियल्स बताइए, ठीक है। अब इसमें आप सोच रहे होंगे कि इधर तो चार इसेंशियल्स हैं, ठीक है, तो इसमें जो सेकंड है असल में ये दो है। सेकंड में it must be signed by endorser और no particular form of word is necessary. ये एक नहीं बल्कि ये दो एसेंशियल्स है, उसको उसने एक लाइन में कवर कर दिया। 13, when a negotiable instrument is dishonored by non-payment, what is the effect of such a dishonor? ये क्वेश्चन मैं अभी ये केस स्टडी कर लूं, इसके बाद इसको थोड़ा एक्सप्लेन, मैं इसको डिटेल में डिस्कस करना चाह रहा हूँ। क्वेश्चन 13 वाले कंसेप्ट को डिटेल में डिस्कस करना चाह रहा हूँ। पहले 14, अच्छा 14 में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, 14 पढ़ लेते हैं। A draws on B a bill payable 3 months after sight, ठीक है। ये अच्छा, ये बिल, ये किसकी बात कर रहा है? प्रोमिसरी नोट की, बिल ऑफ एक्सचेंज की या चेक की? बिल ऑफ एक्सचेंज की। It passes through several hands before X becomes its holder. X holder बना ultimately. On presentation by X, B refuses to pay. Discuss the rights of X on the bill. चले 13 के साथ इसको मैं मिला के डिस्कस कर रहा हूं। निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के कितने टाइप्स हैं? कौन कौन से? Promissory note, bill of exchange, cheque. पहला क्वेश्चन, प्रोमिसरी नोट जब एक्सेप्ट कर लिया जाता है, कौन लायबल है टू पे? मेकर। और किसका राइट है टू रिसीव? पे नहीं है यहां पे, हाँ सॉरी, ये पे का राइट है। और अगर इंडोर्समेंट कर दी गई हो, इंडोर्सी का राइट है, जो फाइनल इंडोर्स जिसे होल्डर कहते हैं। अगर ये प्रोमिसरी नोट ड्यू डेट पे डिसऑनर हो जाए, who is liable to pay? Who is अगर इंडोर्समेंट नहीं हुई, मेकर लायबल टू पे है। किसको? पे को। अगर इंडोर्समेंट हुई है और इंडोर्समेंट के बाद प्रोमिसरी नोट डिसऑनर हो गया, who is liable to pay? जे हाँ, maker liable to pay. Basically जो primary party liable to pay है वो है मेकर। अब देखिए राइट टू रिसीव किसका है? जो होल्डर है, holder, holder of promissory note, उसके पास दो ऑप्शन हैं। चाहे तो वो केस फाइल करे रिकवरी का मेकर के अगेंस्ट, चाहे वो केस फाइल करे किसी भी इंडोर्सर के अगेंस्ट, दोनों से रिसीव कर सकता है। ठीक है, या तो मेकर से, अगर ये फर्ज कीजिए प्रोमिसरी नोट है, दो पार्टीज है सिर्फ, और इसने आगे इंडोर्स कर दिया, सी के पास प्रोमिसरी नोट आया, ड्यू डेट पे डिसऑनर हो गया, सी के पास क्या राइट है? अल्टीमेट जो लायबल पार्टी ये है, लॉ ये कहता है सी केस कर सकता है ड्रॉ ये मेकर के, के खिलाफ भी, और ये केस कर सकता है किसी भी इंडोर्सर के अगेंस्ट में। उसने डिसाइड करना है, सबको नहीं कर सकता। किसी या तो मेकर या कोई इंडोर्सर। ये बात समझ आई आपको? ठीक है। लीगली वो कहते हैं ड्रॉर जो है या मेकर, हमारी प्रोविजनरी नोट के एग्जांपल में ये है liable as principal debtor, as principal, और ये बाकी के लोग जिन्होंने इस इंस्ट्रूमेंट को आगे फॉरवर्ड किया, तो जैसे जैसे फॉरवर्ड करते गए ये एक तरह से अगली पार्टीज को गारंटी देते गए कि ड्यू डेट पे पे होगा, ये है लायबल एज श्योरिटी।
यहां तक बात समझ आई। अब आते हैं बिल ऑफ एक्सचेंज की तरफ, तरतीब से चलते हैं। ड्रॉर ने, ड्रॉर ने, अब यहां पे ड्रॉर तीन पार्टीज आ गई। ड्रॉर ने बिल ऑफ एक्सचेंज इशू किया, ड्रॉई ने एक्सेप्ट किया, ये पेई है। पहले बताइए बिल ऑफ एक्सचेंज एक्सेप्ट होने से पहले लायबिलिटी किसकी है? ड्रॉर, ड्राई की नहीं है, उसने एक्सेप्ट ही नहीं किया। जब एक्सेप्ट कर लिया, पेई के पास आ गया, फर्ज कीजिए इंडोर्स नहीं किया उसने आगे, ठीक है, लायबल पार्टी कौन है? ड्रॉई। प्राइमरी पार्टी लायबल कौन है? ड्रॉई। अगर ड्यू डेट पे डिसऑनर हो जाता है तो फिर लायबिलिटी किसकी है? लॉ कहता है डिसऑनर हो जाता है, ड्रॉई की लायबिलिटी है, वो एक्सेप्ट कर चुका है, ड्रॉई की लायबिलिटी है एज प्रिंसिपल डेटर। अब यहां पे ड्रॉर की भी लायबिलिटी है एज श्योरिटी। पेई चाहे तो इसके खिलाफ केस कर ले, चाहे इसके खिलाफ केस कर ले, ठीक। अगर उसने आगे इसको इंडोर्स कर दिया, सी के पास आ गया बिल, ड्यू डेट पे सी गया ड्रॉई के पास, डिसऑनर हो गया, सी के पास क्या कोर्स ऑफ एक्शन है? कौन कौन पार्टी लायबल है? प्राइमरी लायबिलिटी ड्रॉई की है एज प्रिंसिपल डेटर, बाकी जितनी भी पार्टीज हैं इनकी लायबिलिटी क्या है? एज श्योरिटी। ड्रॉर की लायबिलिटी है कि नहीं है? ड्रॉर की लायबिलिटी है कि नहीं है? एज प्रिंसिपल डेटर या श्योरिटी? श्योरिटी। सी चाहे तो डायरेक्ट ड्रॉई के खिलाफ केस कर ले, चाहे तो किसी भी पार्टी के खिलाफ केस कर सकता। ये बात समझ आए? चेक के केस में क्या होगा? चेक के केस में सिचुएशन थोड़ी डिफरेंट है। चेक ड्रॉर ने इशू किया बैंक के नाम पे, इसमें हमेशा ड्रॉई बैंक होता है, ये बैंक का नाम है। पेई के पास गया, पेई ने आगे ए बी सी को दिया, ड्यू डेट पे डिसऑनर हो गया। प्रोमिसरी नोट और बिल ऑफ एक्सचेंज के केस में सी के पास राइट था कि वो ड्रॉई से क्लेम कर सकता है, ड्रॉई के खिलाफ केस फाइल कर सकता है, लेकिन चेक के केस में सी ड्रॉई के खिलाफ केस फाइल नहीं कर सकता, एग्रीमेंट नहीं है। Bill of exchange promissory note के केस में ये प्राइमरी पार्टी के तौर पे लायबल है, प्रिंसिपल डेटर के तौर पे। चेक के केस में लायबल नहीं है। चेक के केस में ये केस फाइल करेगा किसके खिलाफ? सिर्फ ड्रॉर के खिलाफ, क्योंकि इन दोनों के दरमियान में कोई प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं है।
हाँ, बाद में अगर बैंक ने रॉन्गफुल डिसऑनर किया है वो ड्रॉर को कंपनसेट करेगा। ये बात समझ आई? अब इस कंसेप्ट को जहन में रख के हमने ये केस सॉल्व करना है। कह रहा है A draws on B a bill payable 3 months after sight, time instrument है, ए ड्रॉर है, बी ने एक्सेप्ट किया। It passes through several hands before X becomes holder, X के पास आ गया। On presentation by X, B ने रिफ्यूज कर दिया। बताइए एक्स के पास क्या राइट्स हैं? एक्स चाहे तो केस फाइल कर सकता है बी के खिलाफ एज प्रिंसिपल डेटर, और चाहे तो केस फाइल कर सकता है सारे इंडोर्सर और ड्रॉर के खिलाफ एज श्योरिटी, लेकिन सबके खिलाफ नहीं केस फाइल करेगा, ठीक है। उसने डिसाइड करना है किसके खिलाफ, और जिसके खिलाफ केस फाइल करना है ना उसने, उसको नोटिस ऑफ डिसऑनर देना है उसने, ठीक है। जैसे फर्ज कीजिए कि वो ये डिसाइड करता है कि मैं ए के खिलाफ केस फाइल करूंगा, ए को नोटिस ऑफ डिसऑनर दे कि भैया इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया है, ए को कैसे पता चलेगा? या अगर उसने ड्रॉर के खिलाफ केस फाइल करना है उसको नोटिस ऑफ डिसऑनर सेंड करेगा। ये बात समझ आई कि जब आपको कंसेप्ट क्या समझाया इतनी डिस्कशन में कि जब इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर होगा कौन लायबल है, जब इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर होगा कौन लायबल है, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल, ये डिपेंड करेगा कि प्रोमिसरी नोट है कि बिल ऑफ एक्सचेंज के चेक, ये डिपेंड करेगा इंडोर्समेंट हुई है कि नहीं हुई। कुछ समझ आई बात की? नेक्स्ट है हमारा question 15। A owes B rupees 1000. A makes a promissory note for the amount payable to B. A dies. Promissory note लिख दिया उसने, उसके बाद मर गया A die, and the note is afterwards found among his paper, और बाद में उसके पेपर्स में से मिलता है, and delivered to B. Can B sue upon the note? नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि डिलीवरी हुई नहीं उसके, ठीक है। डिलीवरी होना जरूरी है, ठीक है। डिलीवरी के बगैर इंडोर्समेंट वगैरह नहीं होती, प्रोमिसरी नोट भी वैलिड नहीं है अगर वॉलंटरी डिलीवरी नहीं हुई। 15 क्लियर हो गया? और कोई क्वेश्चन? चलिए आज के कंसेप्ट्स की तरफ चलते हैं। आज हमने दो कंसेप्ट स्टडी करने हैं, एक discharge of, uh, instrument and discharge of parties और दूसरा मटेरियल अल्टरेशन। ठीक, एक दो कंसेप्ट्स के अलावा बाकी कंसेप्ट सिंपल है।
सबसे पहले ये समझिए कि डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट से क्या मुराद है। देखिए लॉ में जब हम वर्ड यूज करते हैं डिस्चार्ज, इसका मतलब ये है कि कोई पर्सन अपने राइट्स एंड लाइबिलिटीज उसके खत्म हो गए, लाइबिलिटीज उसकी सेटल हो गई। तो दो वर्ड्स हैं मोड ऑफ डिस्चार्ज का मतलब क्या है? Settlement of rights and liabilities. दो वर्ड्स हैं, एक है डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट और एक है discharge of parties. Discharge of instrument का मतलब क्या है कि उस इंस्ट्रूमेंट में जितनी भी पार्टीज थी सबके राइट्स एंड लाइबिलिटीज सेटल हो गए। Instrument comes to an end. अब ये इंस्ट्रूमेंट मजीद निगोशिएबल ट्रांसफरेबल नहीं रहा। इसको कहते हैं discharge of instrument. Discharge of instrument का मतलब क्या है? उस इंस्ट्रूमेंट पे जितनी भी पार्टीज लिखी हुई थी उन सब के राइट्स एंड लाइबिलिटीज खत्म हो गए, इंस्ट्रूमेंट भी खत्म हो गया, अब ये मजीद निगोशिएट नहीं हो सकता। यह है discharge of instrument. Discharge of parties का कंसेप्ट क्या है कि इंस्ट्रूमेंट खत्म नहीं हुआ लेकिन उस पे कुछ पार्टीज की लाइबिलिटी खत्म हो गई, सारी पार्टीज की नहीं, कुछ party, sum of the parties की लाइबिलिटी खत्म होगी, राइट्स खत्म हो गए, लेकिन इंस्ट्रूमेंट अभी वैलिड है और ये फर्दर निगोशिएट भी हो सकता है। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट का मतलब है फुल लाइबिलिटी सारी पार्टीज की सेटल हो जाए, और डिस्चार्ज ऑफ पार्टीज का मतलब है पार्शियल सेटलमेंट हो रही है, कुछ पार्टीज की लाइबिलिटी खत्म हो गई और कुछ पार्टीज की लाइबिलिटी अभी भी है। पहले बताइए डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट और डिस्चार्ज ऑफ पार्टीज फर्क समझ आया? एग्जाम में क्वेश्चन आया, ध्यान से देखना है कि डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट पूछ रहा है कि डिस्चार्ज ऑफ पार्टीज। अब दोनों कंसेप्ट को स्टडी करते हैं। पहले डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट, किन मोड्स क्या हैं? देखिए इनमें अहम चीज है हेडिंग। हेडिंग अगर आप याद कर लेते हैं तो अंदर की कहानी हमें समझ लग जाती है। बहरहाल रीडिंग हमने करनी है और कोशिश करिएगा जिन अल्फाज में आपको कंसेप्ट प्रेजेंट किया गया उन्हीं में लिखें, लेकिन अहम चीज है कंसेप्ट समझना जो हेडिंग से समझ आ जाता है। पहली चीज payment by primary party. Payment by primary party, यहां पे मुझे बताइए बिल ऑफ एक्सचेंज है, प्राइमरी पार्टी जिसकी लाइबिलिटी है पे करना वो कौन है? ड्रॉई।
जब ड्यू डेट पे ये बिल आया ड्रॉई के पास, इसने पेमेंट कर दी, बताइए क्या सारी की सारी पार्टीज की लाइबिलिटी सेटल हो गई? बिल इंस्ट्रूमेंट ही खत्म हो गया। प्रैक्टिकली जब ये सी बिल ऑफ ड्रॉ ड्रॉई के पास आता है पैसे लेने के लिए, ड्रॉई कहता है हाँ भाई बिल किधर है? वो कहता है ये देखे सर बिल आपका। ड्रॉई बिल को पकड़ता है, उसको फाड़ के फेंक देता है, पेमेंट कर देता है। अब इसका मतलब ये हुआ कि अगर प्राइमरी पार्टी पे करे तो इंस्ट्रूमेंट ये क्या होगा? Payment by primary party. ये बात समझ आई। इसका अपोजिट कंसेप्ट सुने, अगर ड्यू डेट पे सी बजाय ड्राई के पास आने के बी के पास जाके कहता मुझे पेमेंट करो, बी कहता है, या ड्यू डेट पे डिसऑनर हो गया, सी ने बी को पकड़ा, उसने कहा भैया तुम तो कहते थे पेमेंट हो जाएगी, पेमेंट नहीं हुई। बी ने कहा अच्छा ऐसा करो, ये पैसे लो, इंस्ट्रूमेंट मुझे दे दो। क्या बी ये इंस्ट्रूमेंट लेके इसको फाड़ देगा? बिल्कुल भी नहीं। क्यों नहीं फाड़ेगा भाई? उसने ए से पैसे लेने हैं। ए ने क्या ए अभी भी लायबल है टू पे, बी अभी भी राइट है टू रिसीव? तो बताइए इस केस में अब अगर ये सेकेंडरी पार्टी पे कर देती है, इसके राइट्स एंड लाइबिलिटीज खत्म हुए? इसके राइट है, इसकी लाइबिलिटी है, इसका राइट भी है। तो इसका मतलब ये हुआ अगर सेकेंडरी पार्टी, ये प्राइमरी पार्टी हुई तो ये बाकी सेकेंडरी पार्टी हुई, अगर प्राइमरी पार्टी पेमेंट करे सब डिस्चार्ज हो गए, क्योंकि इन्होंने अपना लेना देना कर लिया हुआ है, इसने पैसे रिसीवेबल पेएबल था, ठीक है। अब प्राइमरी पार्टी ने पे किया अगर, इंस्ट्रूमेंट ही डिस्चार्ज हो गया, लेकिन अगर सेकेंडरी पार्टी ने पे किया तो फिर ये इंस्ट्रूमेंट डिस्चार्ज का केस नहीं है। कौन सा केस है? Discharge of parties. अब देखिए यहां पे है पेमेंट बाय प्राइमरी पार्टी, यहां पे होना चाहिए पेमेंट बाय सेकेंडरी पार्टी। हाँ जी, पेमेंट बाय सेकेंडरी पार्टी। अगर बी ने सेकेंडरी पार्टी ने पेमेंट की तो इंस्ट्रूमेंट डिस्चार्ज नहीं होगा, इंस्ट्रूमेंट स्टिल वैलिड है, क्योंकि भाई फर्दर उसने आगे पैसे लेने हैं बी ने ए से, ए ने आगे पे से, और पे ने जाके ड्राई को पकड़ना, ठीक है। वैसे तो इसकी मर्जी है, डायरेक्ट भी केस कर सकते हैं, लेकिन तरतीब से भी चल सकते हैं। दोनों में फर्क समझ आया? डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट और डिस्चार्ज ऑफ पार्टीज में पहला केस पेमेंट वाला क्लियर हो गया। इसमें वैसे ICAP की बुक में एक अलहदा उसने पॉइंट बनाया हुआ है, शायद ये राइज वाली बुक में भी आपको अलहदा पॉइंट मिलेगा, लेकिन वो इससे रिलेट करता है। फर्ज कीजिए अगर निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में कोई ऑल्ट्रेशन की गई थी, कोई साइन ऐसे थे जो कि फेक थे, देखने में नहीं लग रहा था फेक है, ऑल्ट्रेशन की गई, लेकिन ऐसी महारत से की गई कि आम बंदे को पता ना चले। अब बैंक वाले तो पकड़ लेते हैं, लेकिन आम बंदे के पास इतनी महारत नहीं होती कि वो साइन जो है उनको देख सके, मैच करके एग्जैक्टली वही है कि नहीं। और उसने पेमेंट कर दी। क्या पेमेंट करने से जो पेयर है जिसने पेमेंट की उसकी लाइबिलिटी खत्म होगी कि अभी भी लायबल है? चेक फेक थे इससे। अब देखिए बैंक होता ना तो हम कहते हैं बैंक वालों की बाकायदा ट्रेनिंग होती है कि वो साइन को किस तरीके से मैच करना है। आम बंदे के पास ये ट्रेनिंग नहीं होती। बैंक अगर फेक साइन पे पेमेंट कर देता है तो हम कहेंगे उसने in good faith without negligence काम नहीं किया, वो लायबल होगा। लेकिन अगर आम बंदा पेमेंट कर दे निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट की, देखने में साइन सही नजर आ रहे थे, बाद में पता चलता है गलत है, क्या उसकी लाइबिलिटी खत्म होगी कि नहीं? हाँ, इन गुड फेथ किया तो उसकी लाइबिलिटी खत्म हो गई। ये भी डिस्चार्ज ऑफ पार्टी का केस है, इसीलिए वो कह रहा है चाहे इंस्ट्रूमेंट अल्टर भी किया हो, अगर कोई पार्टी पेमेंट कर देती है तो उसकी पेमेंट से उसकी लाइबिलिटी सेटल हो जाएगी। मेन पॉइंट क्या है, पेमेंट किसने की? प्राइमरी पार्टी ने की, इंस्ट्रूमेंट डिस्चार्ज। सेकेंडरी पार्टी ने की तो सेकेंडरी पार्टी, वो इंस्ट्रूमेंट डिस्चार्ज का केस नहीं होगा। Next, negotiation back. Negotiation back का मतलब क्या है? मैंने बिल ऑफ एक्सचेंज लिख के इनको दिया, ठीक है, फर्ज कीजिए मैं एक पार्टी हूं लायबल टू पे, प्रोमिसरी नोट है, मैंने लिख के प्रोमिसरी नोट इनको दिया, मेरी किताबों में प्रोमिसरी नोट की लाइबिलिटी आ जाएगी। इन्होंने प्रोमिसरी नोट इसको इंडोज किया, इन्होंने आगे इसको किया, इन्होंने इसको किया, इन्होंने फिर मुझे दे दिया। अब देखें एट द सेम टाइम वही प्रोमिसरी नोट मेरी बुक्स में लाइबिलिटी है, एट द सेम टाइम वही प्रोमिसरी नोट रिसीवेबल भी आ गया। क्या मैं इन दोनों को सेट ऑफ कर सकता हूं? कहता है बिल्कुल कर सकता हूं। तो अगर घूमते घूमते आपका प्रोमिसरी नोट आप ही के पास दोबारा आ जाए तो इसे कहते हैं निगोशिएशन बैक। वो कहता है इस, अब इस वक्त क्या करना है हमने, अब ये तो नहीं अपने से ही रिसीवेबल है और अपने से ही पेबल है, इस सूरत में निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को कैंसिल कर दे। ये केस होगा, फाड़ के फेंक दीजिए, सेट ऑफ कर दिया आपने, कहा अपने आप को रिसीव करना था, अपने आप को ही पे करना था, सेटलमेंट हो गई। यह है निगोशिएशन बैक। तो निगोशिएशन बैक से पार्टी डिस्चार्ज होगी या instrument? Instrument. Next, cancellation of instrument. Instrument को कैंसिल करना है।
इंस्ट्रूमेंट को कैंसिल कर दे। कैंसिल करने का मतलब क्या है? फाड़ के फेंक दे। वो कहता है लेकिन अगर आप उसके ऊपर क्रॉस भी लगा देते हैं ना, खास तौर पे साइन के ऊपर क्रॉस भी कर दे, उससे भी इंस्ट्रूमेंट खत्म। वो फाड़ के फेंकना जरूरी नहीं है, फिजिकली डिस्ट्रॉय भी कर सकते हैं। फिजिकल डिस्ट्रक्शन, डिस्ट्रक्शन से भी इंस्ट्रूमेंट खत्म, डिस्चार्ज हो गया। लेकिन अगर आप उसके ऊपर क्रॉस कर देते हैं, या साइन जो किए हुए हैं प्राइमरी पार्टी ने, लायबल पार्टी, साइन को क्रॉस कर दें, अब आप पेमेंट रिसीव नहीं कर सकते, इंस्ट्रूमेंट उस सूरत में भी खत्म। ठीक है, यहाँ ये पूरा इंस्ट्रूमेंट है, पूरे के ऊपर क्रॉस कर दें, यहाँ जहां पे प्राइमरी पार्टी लायबल ने साइन किया है इसके ऊपर क्रॉस कर रहा है, अब इसका मतलब है पार्टी लायबल टू पे नहीं रही, इंस्ट्रूमेंट क्या हो गया। यहां पे एक चीज जहन में रखिएगा, अगर आपने डिस्ट्रक्शन जो की है इंटेंशनल की है, फिर ये पार्टी डिस्चार्ज होगी। समटाइम ऐसा होता है कि अनइंटेंशनली भी कोई इंस्ट्रूमेंट हो सकता है कि वो डिस्ट्रॉय हो जाए, तो उस सूरत में तो ये इंस्ट्रूमेंट जो है वो समझा जाएगा कैंसिल हो गया। अगर अनइंटेंशनल डिस्ट्रक्शन हुई है उसके लिए फिर लहदा प्रोसीडिंग्स होते हैं कि आपने वो डुप्लीकेट बिल जो है वो कैसे निकलवाना है, वो हमारे सिलेबस में नहीं है। कैंसिलेशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट समझ आ गया। कैंसिलेशन दो तरह से हो सकती है, फिजिकली डिस्ट्रॉय कर दे, फाड़ के फेंक दे, या साइन के ऊपर क्रॉस करना है। क्लियर हो गया ये। अच्छा, ये फर्ज कीजिए मेरे पास इंस्ट्रूमेंट आया, मैं मिस्टर सी हूं, ड्राई जो है, ड्राई ये मेरे पास आया और आके मेरे पैर पकड़े, तो कहा सर मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, बस ये लाइबिलिटी पे नहीं कर सकता, आप मुझे माफ़ कर दीजिए, क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला आपको सवाब देगा। और इसने अपनी कोई दुख भरी दास्तान सुनाई, मैंने कहा अच्छा ठीक है। अब अगर मैं इसको, इसके साइन को क्रॉस कर देता हूँ या फिजिकली इंस्ट्रूमेंट को डिस्ट्रॉय कर फाड़ के फेंक देता हूँ, इसकी लाइबिलिटी खत्म हो गई, इंस्ट्रूमेंट डिस्चार्ज हो गया, बाकियों की भी लाइबिलिटी खत्म, बाकियों भी लाइबिलिटी खत्म ना। मेन पार्टी ये है, इसी के सर पे तो सबकी लाइबिलिटी है। सी ने किसे लेना, बी से, बी से किसे, ए से, ए ने किसे लेना, पे से, पे ने किसे लेना है, ड्रॉई से। ड्राई को जब आपने रिलीज कर दिया तो बाकी पार्टीज तो ऑटोमेटिकली रिलीज हो गए।
ठीक है। अच्छा फर्ज कीजिए अगर मैं उसे, मैं कहूं भाई वो तो इंस्ट्रूमेंट खुद मेरे से गुम हो गया, तीन दिन हो गया मुझे भी नहीं मिल रहा। अब बताइए क्या कोई तरीका ऐसा है कि मैं ड्रॉई को इसकी लाइबिलिटी से डिस्चार्ज कर सकता हूं? मेरे पास इंस्ट्रूमेंट नहीं है।
रिटन एग्रीमेंट दे सर क्या?
हाँ, रिटर्न एग्रीमेंट दे दूं कि आपने मुझे वो जो इतने रुपयों का इंस्ट्रूमेंट दिया था, अब मैं आपको उसकी लाइबिलिटी से रिलीज करता हूं। अब वो अलहदा से पीस ऑफ पेपर होगा, उसको लॉ ने अलहदा लिखा, उसे कहते हैं release of instrument. Release of instrument में याद रखें अलहदा पीस ऑफ पेपर पे हम लिख के देते हैं कि आपने जो हमें इंस्ट्रूमेंट दिया था हम उसके ए इसके पास आया और आके कहने, गौर से सुनेगा जरा बात, कि भैया मैंने पेई से पैसे लेने थे, इसने मुझे इंस्ट्रूमेंट दे दिया, मैंने आगे बी को ट्रांसफर कर दिया। भाई बराए मेहरबानी अगर ये चेक डिसऑनर इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर होना तो मैं कानूनी मामलात में नहीं पड़ना चाहता, मैंने उधर से पैसे रिसीव करने थे उधर पे कर, चक्करों में ना डालिएगा, आप डायरेक्ट उस बंदों से पेमेंट ले लीजिएगा दूसरे बंदों से, मुझे ना इसमें डालिएगा, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। सी ने कहा ठीक है, ए से पेमेंट मैं नहीं लूंगा। अब सी के पास दो तरीके हैं, एक कैंसलेशन का, एक रिलीज का। कैंसलेशन का तरीका क्या करेगा, सी ए का नाम कैंसल कर देगा। अब बताइए उसने अगर ड्राई को कैंसल करता, इसके साइन ये डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट था, ए का नाम कैंसल किया या अलहदा पेज पे उसने लिख दिया कि मैं रिलीज करता हूं, कैंसलेशन और रिलीज का इफेक्ट एक ही है, फर्क सिर्फ यह है कि आप इंस्ट्रूमेंट के ऊपर कैंसलेशन कर रहे हैं, अलहदा से सफे पे लिख रहे हैं। बताइए पार्ट, ये ए का पार्ट इंडोर्सर का नाम जो है कैंसल किया, ये डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट है या discharge of parties? Discharge of parties है। अच्छा मुझे ये बताइए इसमें कौन कौन सी पार्टी डिस्चार्ज हुई?
ए एंड बी दोनों।
ए और बी। बी कैसे डिस्चार्ज हुई भैया? बी कहेगी भैया मैंने तो ए से पैसे लेने थे, आपने ए को निकाल दिया दरमियान से, मैं किससे पैसे लूं? लॉ ये कहते हैं अगर आप किसी पार्टी को, प्राइमरी पार्टी लायबल टू पे नहीं, सेकेंडरी पार्टी को रिलीज करते हैं या उसका नाम कैंसिल करते हैं तो वो पार्टी भी डिस्चार्ज और सब्सीक्वेंट पार्टीज भी डिस्चार्ज। सब्सीक्वेंट पार्टीज वाला कंसेप्ट जहन में रखिएगा। सब्सीक्वेंट पार्टीज क्यों डिस्चार्ज? भैया वो कहेंगे हमने इनसे पेमेंट लेने थे, वो राइट ही खत्म कर दिया उसने। उसने कहा अब फिर तुमने पैसे किससे लेने हैं? पे से। ठीक है, वही कंसेप्ट है। अगर ड्राई का नाम ले लें, ये कैंसिल कर देते हैं, तो जाहिर है सारी पार्टीज ने अल्टीमेटली ड्राई से रिकवर करवाने थे, तो आपने ड्राई को लायबिलिटी कैंसिल कर दी, मतलब बाकी सबका राइट भी कैंसिल कर दिया। अगर प्राइमरी पार्टी को कैंसिल करें discharge of instrument, secondary party को कैंसिल करें डिस्चार्ज ऑफ पार्टीज, और इसमें जिसका नाम कैंसिल करें वो पार्टी तो डिस्चार्ज होगी होगी, बाकी की ऑल सब्सीक्वेंट पार्टीज भी डिस्चार्ज, ऑल सब्सीक्वेंट पार्टीज भी। ये सब्सीक्वेंट का लफ्ज ज़हन में रखना है भाई, ये बात समझ आई? अच्छा आगे चले। फर्ज कीजिए कि ये अब ए बी सी सिचुएशन इसी तरह है, ए बी बी से सी के पास, ये अमाउंट है एटी थाउजेंड की, ये चेक आया बी के पास, ठीक, बी ने इसमें एटी थाउजेंड है एक ऐड कर दिया, एक लाख अस्सी हजार कर दिया। आपके ख्याल में छोटी मोटी इमटीरियल अल्टरेशन है या मटीरियल अल्टरेशन? मटीरियल अल्टरेशन। अब बताइए मटीरियल अल्टरेशन के बाद क्या ए पार्टी, अच्छा एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूं, मैंने किसी को चेक दिया पचास हजार का, उसने फनकारी से उसको पांच लाख कर दिया, बैंक के पास चला गया, बैंक को पता चल गया कि ये जो है पहले जीरो लिखा हुआ और बाद में एक जीरो एक्स्ट्रा ऐड किया गया। उसने क्या करेगा, पांच लाख की पेमेंट करेगा कि पचास हजार की? वो किसी की भी अमाउंट की पेमेंट नहीं करेगा, वो चेक को डिसऑनर कर देगा। अब उसने बी ने इसको अस्सी हजार को एक लाख मटेरियल अल्टरेशन की, अगर तो पिछली पार्टीज की मर्जी से की, किन पार्टीज की मर्जी से? प्रायर पार्टी, सब्सीक्वेंट पार्टी नहीं, प्रायर पार्टी, सब्सीक्वेंट पार्टी तो भी आई नहीं, प्रायर पार्टी की मर्जी से की, फिर तो ये वैलिड है। लेकिन अगर प्रायर पार्टीज की मर्जी के बगैर अल्टरेशन की, तो बताइए अब प्रायर पार्टीज की लाइबिलिटी क्या है, एक लाख अस्सी हजार की कि अस्सी हजार की?
किसी की भी नहीं। एक लाख अस्सी हजार की कैसे भाई? उसने उसको अस्सी हजार का इंस्ट्रूमेंट दिया, उसने आगे एक लगा लिया है तो अब एक लाख अस्सी हजार देगा वो। वो उसको कोई प-, जो प्रीवियस पार्टी, अगर याद रखें निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में मटेरियल अल्टरेशन की जाए पार्टीज की मर्जी के बगैर, तो वो पार्टीज लायबल नहीं है एक रुपया भी देने के लिए। लायबिलिटीज क्या हुई? डिस्चार्ज हो गई अगर विदाउट कंसेंट। लेकिन कौन सी पार्टीज की लायबिलिटी डिस्चार्ज हुई? प्रायर, सब्सिक्वेंट वाले की नहीं हुई। तो मटेरियल अल्टरेशन अगर आपने की तो प्रायर पार्टी सारे डिस्चार्ज। फिर इसके बाद क्वालिफाइड या कंडीशनल एक्सेप्टेंस। क्वालिफाइड या कंडीशनल एक्सेप्टेंस एक एग्जाम्पल है मटेरियल अल्टरेशन की, लेकिन इसे ICAP ने अलहदा पॉइंट रखा और हम भी इसको अलहदा पॉइंट ट्रीट कर रहे हैं। क्वालिफाइड या कंडीशनल एक्सेप्टेंस क्या है कि आप कोई ना कोई इंस्ट्रूमेंट में कंडीशन ऐड कर दें। कौन सी कंडीशन? टाइम की, प्लेस की या मैनर ऑफ पेमेंट की। फर्ज कीजिए, अगर एग्जाम्पल के लिए एक एग्जाम्पल काफी है कंसेप्ट समझने के लिए। फर्ज कीजिए निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट लिखा हुआ था उसमें कि मैं आपको अस्सी हजार की पेमेंट करूंगा। आगे किसी पार्टी ने, बी ने इसको एटी थाउजेंड ही रहने दिया, आगे लिख दिया एट कराची, कराची में पेमेंट होगी, पार्टी सारी लाहौर की है, पेमेंट होगी कराची में। इसको जब हम कंडीशन को ऐड कर देते हैं जो ओरिजिनली कंडीशन नहीं थी, अगर तो ओरिजिनल कंडीशन थी उसको चेंज किया, वो टिपिकल मटेरियल अल्टरेशन की एग्जांपल है। अगर आपने उसमें किसी चीज को ऐड कर दिया कंडीशन को, इसे क्या कहते हैं? Conditional acceptance, qualified acceptance. Qualified acceptance की वजह से अब बताइए, अगर प्रायर पार्टी की कंसेंट नहीं ली गई, प्रायर पार्टी लायबल है उस कंडीशन को मानने के लिए कि नहीं? प्रायर पार्टी डिस्चार्ज हो गई। लेकिन जहन में रखिएगा, मटेरियल अल्टरेशन, क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस या कंडीशनल एक्सेप्टेंस, दोनों में रूल सेम है। अगर आपने मटेरियल अल्टरेशन की या क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस कंडीशन ऐड की प्रायर पार्टी की मर्जी के बगैर, प्रायर पार्टीज डिस्चार्ज। हाँ, अगर आपने मटेरियल अल्टरेशन और क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस के बाद इस इंस्ट्रूमेंट को आगे ट्रांसफर किया, क्या कर सकते हैं? कर सकते हैं, लेकिन अब ये इंस्ट्रूमेंट ऐसे ऑपरेट होगा जैसे अल्टर्ड है, अल्टर्ड ही जैसे ओरिजिनल था। यानी अगर इसको एक लाख अस्सी हजार करके बी आगे सी को दे देता है, तो अब ए लायबल नहीं, पे लायबल नहीं, ड्रॉई लायबल नहीं, बी लायबल, लेकिन कितने के लिए? वन एटी थाउजेंड के लिए, क्योंकि सी को तो नहीं पता ना, सी को तो वन एटी थाउजेंड का ही पता है, वो तो वन एटी थाउजेंड का करके उससे लेगा।
ये बात समझ आई मटीरियल अल्टरेशन और क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस की? तो क्या रूल है हमारा मटीरियल अल्टरेशन या क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस का? अगर प्रायर पार्टी की कंसेंट के बगैर किया गया हो तो प्रायर पार्टी डिस्चार्ज है, लेकिन सब्सिक्वेंटली वो ऐसे ऑपरेट करेगा जैसे अल्टर्ड वाला ही ओरिजिनल था। Not giving notice of dishonour. अब यह सिंपल कंसेप्ट, सी गया ड्राई के पास, ड्राई ने कहा कोई पैसे नहीं है। सी बताइए किस किस के खिलाफ केस कर सकता है? ड्राई के खिलाफ एज प्रिंसिपल डेटर, इंडोर्सर सब के खिलाफ और ड्रॉर के खिलाफ भी एज श्योरिटी। क्या सबको कानून के कटहरे में ला खड़ा करेगा? डिसाइड करो भाई किसको करना। पेमेंट तो एक है, हर एक से ज्यादा पेमेंट थोड़ी लेगा। अस्सी हजार की पेमेंट पांच दफा ले ली। आगे जिसको उसने लायबल करार देना है उसको नोटिस ऑफ डिसऑनर भेजेगा। अगर सी चाहता है ए से पैसे लेने हैं, ए को नोटिस ऑफ डिसऑनर भेजेगा, बी से चाहता है बी को नोटिस ऑफ डिसऑनर भेजेगा, ड्रॉई को चाहता है ड्राई को नोटिस ऑफ डिसऑनर भेजेगा। तो अगर किसी पार्टी को उसने नोटिस ऑफ डिसऑनर नहीं भेजा, वो पार्टी क्या डिस्चार्ज, और जिसको नोटिस भेजा वो लायबल है। जिसको नोट, ये डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट नहीं है। डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट होता तो सारी की सारी पार्टी जो है वो डिस्चार्ज होती। ये जिसको नोटिस भेजेगा वो लायबल है, बाकी की पार्टी डिस्चार्ज। आगे चल, not presentment of cheque within reasonable time, क्या मतलब? सिक्स मंथ वाली का एग्जांपल नहीं है। सिक्स मंथ में तो वो लायबल है कि चेक आपको रिप्लेस करके देगा पार्टी जिसने इशू किया। अगर within reasonable time cheque present नहीं किया जाता, बैंक फेल हो जाता है, तो बताइए जो ड्रॉर है उसकी लाइबिलिटी है कि आपको पूरी पेमेंट करे? नहीं, उसकी लाइबिलिटी नहीं है। वो डिस्चार्ज कंसेप्ट, वो डिस्चार्ज हो जाता है। वो नुकसान किसका हुआ? पेई का। और पेई ने जो बाकी का सिक्सटी परसेंट है वो रिकवर करवाना है, किससे करवाना है? बैंक से। पेई तो खुद होल्डर है, बैंक से रिकवर। याद है बैंक फेल्ड एट फोर्टी, है? यानी जो फोर्टी परसेंट नुकसान हुआ वो किसका है? वो पेई का है, वो ड्रॉर का नहीं है, उसकी लाइबिलिटी डिस्चार्ज हो गई। Last concept operation of law, जैसे कोई इंसॉल्वेंट हो जाए, अगर इनमें दो तीन उसने एग्जांपल दी है, एक ही एग्जांपल काफी है कंसेप्ट समझने के लिए ऑपरेशन ऑफ लॉ की। अगर कोई इंसॉल्वेंट हो जाए इनमें से, मिस्टर ए इंसॉल्वेंट हो गया, तो अब वो लायबल है क्या? वो लायबल नहीं। जी कुछ समझ आया आपको? चलिए आज ये मटेरियल अल्टरेशन वाला कंसेप्ट नहीं पढ़ रहे हम, सिर्फ यही समझ, लेकिन अभी क्विक रिवीजन करें क्योंकि अभी हाँ क्विक रिवीजन करेंगे फिर कुछ कंसेप्ट जो है मजीद क्लियर होंगे। सबसे पहले मुझे बताइए डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट और डिस्चार्ज ऑफ पार्टीज में क्या फर्क है?
डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट में सारी की सारी पार्टीज के राइट्स एंड लायबिलिटीज सेटल हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, इंस्ट्रूमेंट खत्म हो जाता है, फर्दर निगोशिएबल नहीं है। और डिस्चार्ज ऑफ पार्टीज में कुछ पार्टीज डिस्चार्ज होती हैं, कुछ पार्टीज स्टिल लायबल हैं। अब पहले देखते हैं डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट के केसेस। सबसे पहला पेमेंट बाय प्राइमरी पार्टी, क्या कह रहा है? अगर प्राइमरी पार्टी यानी जो बिल ऑफ एक्सचेंज के केस में जो ड्रॉई है या प्रोमिसरी नोट के केस में मेकर है, अगर वो पेमेंट कर दे डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट, और अगर सेकेंडरी पार्टी पेमेंट करे discharge of parties, negotiation back हो जाए, घूम फिर के वापस निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट उसी पार्टी के पास आ जाए जिसने पेमेंट करनी है, discharge of instrument. Cancellation of instrument, cancellation instrument का मतलब क्या है? क्रॉस कर दे साइन को या फाड़ के फेंक दे। रिलीज ऑफ इंस्ट्रूमेंट क्या है? कैंसलेशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट और रिलीज ऑफ इंस्ट्रूमेंट में फर्क क्या है? कैंसलेशन निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के ऊपर ही होगी, रिलीज अलहदा सफे पे होगी। दोनों में कॉमन क्या है कि जो इंस्ट्रूमेंट है, इंस्ट्रूमेंट पूरे का पूरा डिस्चार्ज हो जाता है। फिर ये कह रहा है डिस्चार्ज एज सिंपल कॉन्ट्रैक्ट, जैसे सिंपल कॉन्ट्रैक्ट डिस्चार्ज होता है। सिंपल कॉन्ट्रैक्ट कैसे? मैंने भाई को जो है वो बिल ऑफ एक्सचेंज दिया, इसके बाद मैंने महीने बाद उन्हें कहा, मैंने कहा यार ऐसा कीजिए अब बिल ऑफ एक्सचेंज रहने दे, मेरे से प्रोमिसरी नोट ले ले। तो क्या बिल ऑफ एक्सचेंज में जो लाइबिलिटी थी अब वो खत्म हो गई, वो प्रोमिसरी नोट में शिफ्ट हो जाएगी। तो जब पार्टीज मिलके पुराने कॉन्ट्रैक्ट की जगह नया कॉन्ट्रैक्ट बना ले, इसे कहते हैं नोवेशन। ठीक है, तो वो पुराने कॉन्ट्रैक्ट की लाइबिलिटीज खत्म हो जाती है, पुराना कॉन्ट्रैक्ट पूरे का पूरा खत्म, अब नए कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक चलेंगे। जी डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट की सिचुएशन एग्जांपल समझ आ गई। अब आगे चलते हैं डिस्चार्ज ऑफ पार्टीज। पहली एग्जांपल क्या है? पेमेंट बाय सेकेंडरी पार्टी। क्या मतलब कि पेमेंट कौन कर दे? जैसे कोई इंडोर्सर कर दे पेमेंट, तो क्या इंस्ट्रूमेंट फुली डिस्चार्ज हो जाएगा? नहीं, बल्कि जो पार्टीज हैं ओरिजिनल पार्टीज लायबल हैं। Cancellation of name of party या रिलीज ऑफ पार्टी, किसी पार्टी का नाम, यहां पे पार्टी कौन सी है? प्राइमरी पार्टी है या के सेकेंडरी पार्टी? सेकेंडरी पार्टी। ये जहन में रखिएगा, डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट में प्राइमरी पार्टीज का जिक्र आता है और डिस्चार्ज ऑफ पार्टीज के केस में सेकेंडरी पार्टी का जिक्र आता है। नाम कैंसिल कर दे तो जिनका नाम कैंसिल किया वो, और जो सब्सिक्वेंट पार्टी है जिसको रिलीज किया वो, और सब्सिक्वेंट पार्टीज रिलीज हो गई, डिस्चार्ज हो गई, लेकिन प्रायर पार्टीज लायबल है। और अगर मटेरियल अल्टरेशन या क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस का केस है तो इसमें अगर कंसेंट नहीं ली गई तो प्रायर पार्टीज डिस्चार्ज होगी। आपने प्रायर और सब्सिक्वेंट का फर्क रखना है जहन में।
Not giving notice of dishonour, कि जब डिसऑनर हो गया इंस्ट्रूमेंट, डिसाइड करना है किसके खिलाफ केस करना है, जिसको के खिलाफ नोटिस भेजा, जिसके खिलाफ केस करना है उसको नोटिस भेजो, जिसको नोटिस भेजेंगे वो लायबल है और बाकी के डिस्चार्ज लायबल नहीं है। Non presentment of cheque within reasonable time, ये वही एग्जांपल बैंक फेल्ड एट 40 वाली। ऑपरेशन ऑफ लॉ, इंसॉल्वेंसी का केस। भाई कंसेप्ट समझ आया? जरा एक दो क्वेश्चन भी कर लेते हैं, क्वेश्चन से प्रैक्टिस ही होगी, क्या होगा और? अच्छा चले कल कर लेंगे, ठीक है ठीक है। तो क्वेश्चन 16, 17 और 18 पढ़ के आइएगा। कल इंशाल्लाह हमारा निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कंप्लीट हो जाएगा और कल आपने मुझे बताना है इस पूरे निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में आपको कौन सा कंसेप्ट सबसे मुश्किल लगा, ठीक है, कल आपने ये मुझे बताना, ठीक है। और दूसरा हमारा जो असेसमेंट था, कल इंशाल्लाह टाइम होगा हमारे पास, तो जो हमारी असेसमेंट हुई है उसको भी डिस्कस करेंगे। आज का लेक्चर यहाँ पे खत्म।